ढून-मर्णिंग ड्य इऊ स्टूडे explored अज कहा हमारा टॉपिक है वीट योज ये सिर्विकी में और जिसके योग की मात्रह होती है वो इसका डिपोजिटिन ये ँर, निर्मान्ड की प्रकार्ष्ट से उसको उस प्रक्रिया को समझाया जाता है. यह योग जो निर्मित होता है, वो एम्भीयों के निर्मान के लिए बहुता आवश्यक होता है. तो, in reproduction, वाइटलोगनेसिस is a process of योग formation, और योग deposition in which the nutrients are deposit in the oocyte. वाइटलोगनेसिस एक प्रक्रिया है, जिसमें कि योग का निर्मान होता है या योग का डिपोजिशन होता है जो की nutrients होते है उचाइट के लिए या developing ओन होता है जर फर्टिलाइज़ेशन होता है तो वो embryo काम में convert होता है तो वहां पर ये nutrition को काम करते है pathway life material in the u-s Guide cytoplasm includes energy sources and energy producing यहां पर एंजाइम का निर्मान होता है एंजाइम उपस्तित होते है डिन न और प्रोटीन सिंथेसिस के लिए क्योंकि यह सभी सब्स्टेंड या सभी जो प्रधार्त होते हैं उनकी आउश्रक्ता होती है स्टोर्ड मैसेंजर आरेने स्ट्रेक्टर प्रोटीन और मॉर्फोजनेटिक रेगिलेटरी फैक्टर देट कंट्रोल अर्लियर एंब्रियो जनेसिस ग्रोथ फेजिस जब उसाइट अपने साइज में इंक्रीज करता है क्योंकि वहां पर योग का फॉर्मेशन हो रहा है तो अणक्रोजनेसिस की करिया हो रही होती है इस प्रक्रिया में साइटोप्लाज्म और नूकलियर मैटेरियल ग्रो होता है और vitalogenesis में synthesis होता है केवल योग का pre-vitalogenesis में होने वाली विबिन प्रक्रियाएं या विबिन प्रकार है विबिन प्रकार की RNA का formation होता है nucleus का size increase होता है nuclei increase होता है mitochondria का number increase होता है corticals granules का formation होता है और follicular cells जो की एक जो oocyte होता है उसके चारो तरह follicular cells और nerd cells जाती है जबकि vitalogenesis में योग का formation होता है vitalogenesis occur when the oocyte reaches the diplotene stage of meiotic prophase योग is not a single substance but a mixture of material materials used for embryonic nutrition insect में it start when the fat body stimulate and release zoevalan hormone and produces vatilogenin protein it occurs in all animals animal groups other than mammals mammals के according सभी animals में इस तरह से होता है इक protein होता है जिसके द्वारा की प्रक्रेया होती है chemically योग जो होता है वो लीपो प्रोटीन होता है जो की protein वे फॉस्पोलिपिट वे neutral fats जो होता है उनके द्वारा बना होता है जिसमें की कुछ अमाउट जो में ग्लाइकोजन भी उपस्तित होती है तो योग जो काफी जो mixture होते है उनका काफी जो प्रधारत होते है जिसे की लीपो प्रोटीन प्रोटीन फॉस्पोलिपिड ग्लाइकोजन आदी का मिश्ण होता है और यह सब मिश्ण योग का निर्मान होता है वो लीवर के अंदर होता है और यह स्टार्टिक में फॉलिबल फॉम में होता है त्रो शर्कुलेशन इस ट्रांसपोर्टेट तो दफॉलिकुलर्स फॉलिकल सेल देट सरांदेट दे मेच्चुरी ओवम और इस डिपोजट इन दी फॉर्म ओफ योग प्लेटलेट्स और ग्रेनूर्स इन दी उप्लाज्म योग का जो निर्माण है वो फीमेल के लीवर में होता है फीमेल पेरियंट जो होती है उसके लीवर में होता है और ये सॉलिबल फॉर्म में होता है और सर्कुलेशन के थुरू जो फॉलिकल सेल्स यह ओवम के चारो तरफ जो फॉलिकल सेल्स होती है चोटी चोटी उनके अंदर ये उपस्तित होता है it is deposit in the form of yoke yoke platelets के रूप में deposit रहता है और granules के रूप में in the ooplasm ooplasm में granules के रूप में और जो platelets होती है yoke platelets के रूप में जमा रहता है the mitochondria and golgi complex are set to bring about the conversion of the soluble form of yoke into insoluble granules mitochondria और golgi body जो उपस्तित होते है उनके द्वारा ही ये soluble से insoluble renewals या platelets में convert होता है liver जो की ये liver है जिनके की द्वारा yoke का formation हो और ये blood stream में जाके ये कुछ जो follicular यहाँ पर cell से उनको दे दिया जाता है या फिर ये एक का जो cytoplasm है यहाँ पर secrete कर दिया जाता है या यहाँ पर store हो जाता है ये in mammalian vitalogenesis, vitalogenin is the major protein produced by the wit gene and regulated by estrogen vitalogenesis के क्रिया mammal में एक जो gene होता है wit gene के द्वारा होती है और ये estrogen हार्मोन के द्वारा नियंद्रित होती है ये योग कंसिस्ट ओफ लेपिड ट्राइग्लिस्राइट कॉलेस्ट एक्सेक्टरा एंड प्रोटीन मेंली वाइटेलो जैनन changes during pre-wetalogenesis nuclear sap produced in a large amount of nucleus increase in size यहाँ पर ये जो nuclear sap की वज़े से nucleus के जो size होता हो बहुत अधिक increase हो जाता है ये चारो तरफ follicular cells है ये थीका internal or external cell है इनके अंदर ये बिल्कुल पासपा सटी रहती है और finger like projection के तुरू ये इनको जो योग होता है उसको वो provide कराती है यहाँ पर एक lamb rush chromosome का formation होता है gene transcriptional is amphibian oocyte जहाँ पर कि diplotin stage में certain chromosome stretch out large loop of DNA जिसमें की जो diplotin stage में जो DNA होता है वो loop के रूप में stretch हो जाता है इस तरह से और एक जो lamp को साफ करने वाले जो brush होती है उसकी तरह व्यवस्तित हो जाता है जिसको की lamp brush chromosome कहते है can revealed as the site of RNA synthesis जिसकी जो ये loop होती है वो RNA के synthesis से संबदित होती है जैसे कि हम इस चित्र में देखते हैं ये एक जो bottles वगरा साफ करने की lamp साफ करने की जो brush होती है जिसमें इस तरह से thread निकले होते हैं तो ये जो structure है ये RNA synthesis से संबंदित है जो की protein formation का का काम करेंगी ओन्हें फिर चाहिंस का ये किशित है हम इसकी तो ये अ वे आफ़ साफी है बिज़ को हर अ एंपराद अराने के ज्योज अ पuiten सच cách आफ्रैलिट siamo्त टेitar सेंच को बहते हैं ה popped वहती है उन्हेंओ पट्तित हैं दूएझ में पराद जीवाbach नज. healthy eating just पीनो साइटोसिस यहां पर क्या होता है कि जो लार्ज पूटीन होता है वो पा देस्ट पूटीन पासिस बीट्फीन दफूलिकलर सेल्स तुद ऑवरी जो फॉलिकलर सेल्स होती उनसे अवरी के ओवरी में किस प्रकार से जाता है and is incorporated into the oocyte by micropinocytosis जिस प्रकार से एक ovum है उसके चारोतरा follicular cells है और follicular cells के द्वारा एक micropinocytosis के द्वारा उन ovum तक पहुंशता है The pinching of the membrane-bounded vesicles at the base of microvilli यहाँ पे microvilli उपस्तेत होती है जो की pinching off करके वहाँ पे योग होता है उसको provide कराती है इन्ती mature oocyte vitilogenin is split into two smaller protein the heavily phosphorylated phosphovitine and lipoprotein lipoviteline यह दो ऐसे heavy protein है जो की split होते हैं vitilogenesis में इस two protein are packed together into membrane-bounded yolk platelets glycogen granules and lipochondrial inclusion store the carbohydrate and lipid component of the yolk respectively जो glycogen के granules होते हैं वो lipochondrial inclusion में store के जाते हैं the carbohydrate and lipid compound of yolk respectively इस तरह से यह उनमें embedded रहते हैं thank you next जो हमारा वीडियो होगा वो और टान से एसे बंस के तरह